एम ए उत्तरार्ध के प्रिय बच्चों, आज हम फिर नैषधीय चरितम के कुछ श्लोकों की व्याख्या करने के लिए यहाँ उपस्थित हुए हैं। महाकवि श्री हर्ष ने प्रथम सर्ग में नल के सौंदर्य का वर्णन करते हुए अनेक प्रकार की विधाओं का प्रयोग किया है। श्रवणजन्य अनुराग का वर्णन कर अब अग्रिम श्लोक के द्वारा चित्र एवं स्वप्न आदि में दर्शनजन्य अनुराग जो है उसका कवि प्रतिपादन करते हुए कह रहे हैं। प्रियम प्रियाम च त्रिजगत जय श्रियौ लिखाधि लीला गृहभित्तिकावपि इति स्म सा कारुवरेण लेखितं नलस्य च स्वस्य च सख्यमीक्षते। अधिलीला गृहभित्ति त्रिजगज्जय श्रियौ कावपि प्रिया प्रियं प्रियां च लिख इति सा कारुवरेण लेखितं नलस्य च स्वस्य च सख्यम ईक्षते स्म। अर्थात क्रीड़ा भवन की भित्ति पर तीनों लोकों को जीतने वाले शोभा से युक्त अर्थात सर्वश्रेष्ठ सौंदर्य वाले किन्हीं दो प्रेमी तथा प्रेयसी के चित्र बनाओ। इस प्रकार कहकर वह कुशल चित्रकार द्वारा चित्रित नल के तथा अपने चित्र की समानता को देखती थी। अर्थात उस समय में किसका सबसे सुंदर चित्र होना चाहिए तो सबके, सब सारे चित्रकारों के मन में एक ही छवि आती थी कि नल। और स्त्रियों की बात करें तो दमयंती, तो दो ही चित्र वो बनाते थे। यह बात यहाँ पर कह करके महाकवि श्री हर्ष ने नल के सौंदर्य का और दमयंती के सौंदर्य का अनुपम वर्णन किया है। कुछ खास शब्द हैं जिनके माध्यम से ये बात बहुत ज़्यादा स्पष्ट हो, हो पाएगी, उनकी चर्चा कर लेते हैं। अधिलीला गृहभित्ति अर्थात क्रीड़ा गृह की दीवार पर, लीलाया गृहम इति लीला गृहम षष्ठी तत्पुरुष समास है। तस्य भित्ति इति लीला गृह भित्ति तस्मिन् इति लीला गृह भित्तौ इति अधिलीला गृह भित्ति। अव्ययीभाव समास है यहाँ पर। अव्ययम विभक्ति समीप समृद्धि वृद्ध्यर्था भावात्यया संप्रति शब्द प्रादुर्भाव पश्चात यथानुपूर्व योगपद्य सादृश्य संपत्ति साकल्यान्त वचनेषु इस सूत्र से यहाँ पर विभक्ति अर्थ में अव्ययीभाव समास प्राप्त हुआ है।
त्रिजगत जयश्रियौ, तीनों लोके, लोकों के सौंदर्य को जीतने वाले। अर्थात त्रयाणाम जगताम समाहार यदि त्रिजगत, या समाहार में द्विगु समास हुआ है। त्रिजगत जयति इति एवं शीला त्रिजगत जयनी। ये जगत जय जय जो पद है, जिदृक्षी विश्रीण्व माव्यथाभ्य परिभू प्रसुभ्यष्ट सूत्र से यहाँ पर पुंवत भाव एवं इन्हीं प्रत्यय की प्राप्ति हुई है। त्रिजगत जयनी श्री यो तौ त्रिजगत जयश्रेय जयश्रियो। बहुरी समास है यहाँ पर। कौ किन्हीं दो को यहाँ पुमान स्त्रिया से एक से समास की प्राप्ति हुई है। प्रियम प्रियाम प्रेमी प्रेयसी को कारुवरेण कुशल चित्रकार के द्वारा कारुह शिल्पी इत्यमर, शिल्पी को चित्रकार को कारू कहा जाता है। कारुषु वरः इति कारुवर कुशल चित्रकार के द्वारा। कारुह शब्द कई अर्थों में काम में आता है। सख्यम यानी सादृश्य, सख्युर भाव है सख्यम इति, सखी शब्द से यत प्रत्यय की प्राप्ति हुई है। ईक्षते स्म देखती थी, स्म योगे भूतार्थे लट, स्म के योग में भूतकाल के अर्थ में लट लकार का प्रयोग हुआ है। इक्ष धातु को लट लकार के प्रथम पुरुष के एक वचन में यह रूप प्राप्त होता है। दमयंती नल के समान तथा नल दमयंती के समान सुंदर है। इस प्रकार एक दूसरे के प्रति उपमानोपमेय भाव होने से उपमेयोपमालंकार व्यंजित होता है तथा नल और दमयंती दोनों ही लोकोत्तर सुंदर होने से अपने लिए उपमान स्वरूप थे, अतः अनन्वय अलंकार भी ध्वनित होता है। फिर कवि कह रहे हैं, मनोरथेन स्वपति कृतम नलम निशिक्वसान स्वपति स्म पश्यति अदृष्टमप्यर्थमदृष्ट वैभवात् करोति सुप्तिर्जनदर्शनातिथिम। इसका अन्वय है, मनोरथेन स्वपति कृतम नलम स्वपति सा निशि क्व न पश्यति स्म। सुप्ति अदृष्ट वैभवात् अदृष्टमपि अर्थम जनदर्शनातिथि करोति। अर्थात मन के संकल्प के द्वारा अपना पति बनाए हुए नल को सोती हुई वह दमयंती किस रात में नहीं देखती थी, क्योंकि स्वप्न सौभाग्यवश बिना देखी हुई वस्तु को भी लोगों की दृष्टि का अतिथि बना देता है, अर्थात प्रत्यक्ष दिखला देता है। अर्थात दमयंती हर रात्रि में स्वप्न में नल को देखती थी। यद्यपि नल से उसका पूर्व में मिलन नहीं हुआ, लेकिन फिर भी वह जो स्वरूप नल के विषय में चारणों, भाटों आदि ने बताया था, वह स्वरूप उसको स्वप्न में दिखाई देता था। इस बात को इसके शब्दों के द्वारा हमें और समझ लेना चाहिए। मनोरथेन संकल्प के द्वारा मनसो रथ मनोरथ स्वपति कृतम जिसको अपना पति बना लिया है, उसको स्वस्य पति इति स्वपति, न स्वपति इति अस्वपति अस्वपति स्वपति कृता इति स्वपति कृता। स्वपति शब्द से यहाँ पर च्व प्रत्यय प्राप्त होकर के और इत्व हुआ, दीर्घ इकार हुआ और फिर क्री धातु से प्रत्यय करने पर ये पूरा शब्द बनता है स्वपति कृतम ऐसा। यानी जो अपना पति नहीं था उसको अपना पति बना लिया है। स्वपति अर्थात सोती हुई स्वप धातु से लट लकार के अर्थ में यहाँ पर शत्रु प्रत्यय हुआ और स्त्रीलिंग में ङी प्रत्यय दे करके इस शब्द को बनाया गया है। अदृष्ट वैभवात भाग्य के बल से सुप्ति ही यानी स्वप्न, स्वप धातु से तीन प्रत्यय स्त्रीलिंग की विवक्षा में प्राप्त होता है। अर्थम वस्तु को जन दर्शनातिथिम लोगों के दृष्टिगोचर जनस्य दर्शनम इति जनदर्शनम, तस्य अतिथि इति जनादर्शन तिथि तम साक्षात दर्शन, चित्र दर्शन तथा स्वप्न दर्शन तीन प्रकार के दर्शन होते हैं। पूर्वोक्त श्लोक में चित्र दर्शन तथा प्रस्तुत श्लोक में स्वप्न दर्शन का वर्णन किया गया है। सुसुप्ति में भाग्य के अनुरूप ही किसी मनुष्य या वस्तु का दर्शन होता है। अर्थात जन्मांतर या स्थानांतर में अनुभूत वस्तु ही स्वप्न में देखी जा सकती है। इससे दमयंती का नल से जन्मांतरी संबंध सूचित होता है। साथ ही यह दैवानुमोदित भी है। पूर्वार्ध में स्वपति तथा उत्तरार्ध में अदृष्ट की आवृत्ति के भिन्न अर्थ होने से यमक अलंकार की प्राप्ति हुई है। पूर्वार्ध में नित्य रात्रि में स्वप्न में नल दर्शन रूप विशेष वस्तु का उत्तरार्ध के सामान्य वर्णन से समर्थन होने के कारण अर्थांतर अन्यास अलंकार बन पड़ा है।
जिसका लक्षण है सामान्यम वा विशेषो वा तदन्येन समर्थ्यते, यत्तु सोऽर्थांतरन्यासो साधर्म्येणेतरेण वा। इस प्रकार से महाराज नल के सौंदर्य का वर्णन कवि कर रहा है। फिर आगे कह रहे हैं, निमीलिक्ष, निमीलिताक्ष, निमीलितादक्ष युगाच्च निद्रया, हृदोपि बाह्येन्द्रिय मौन मुद्रितात् आदर्श संगोप्य कदाप्य वीक्षितो रहस्यमस्याः समहन महीपति। इसका अन्वय है, निद्रया निमीलितात् अक्षियुगाच्च बाह्येन्द्रिय मौन मुद्रितात् हृदोपि संगोप्य कदापि अवीक्षितः महत रहस्यम स महीपति अस्याः अदर्शी। अर्थात निद्रा ने बंद हुए दोनों नेत्रों से तथा बाह्येंद्रियों के अपने विषय को ग्रहण करने में मौन होने से बंद किए हुए हृदय से भी छिपाकर कभी न देखे गए अत्यंत रहस्य रूप उन राजा नल को दमयंती के लिए दिखला दिया। दूसरे प्रकार से भी इस श्लोक का अन्वय एवं अर्थ किया जाता है। उसे भी आप सुन लें। निद्रया निमीलितात अक्षयुगात इंद्रिय मौन मुद्रिता च अहृदोपि बाह्य रहस्यम महन स त्वं प्रसिद्ध नलः मही आदर्श संग अकदापि वीक्षतः पतिस्याः। अर्थात हे निद्राजन्य अज्ञान से आवृत दूसरे की स्तुति में मूक कलयुग से बाहर तथा मुख से भिन्न हे गुप्त लक्ष्मी वाले, हे महान, वह आप नल सदा उत्सवशील विष्णु भक्तों से मैत्री करने वाले तथा दुष्टों से अदृश्य मेरे पति हों। इस प्रकार से जो दमयंती है, वह नल के विषय में चिंतन करती है। इसमें कुछ खास शब्दों से इस शब्द, इस श्लोक के अर्थ को हम और अच्छे ढंग से समझ सकते हैं। निद्रा, नींद से, अर्थात इसके दो अर्थ हैं, एक तो नींद और दूसरा अज्ञान। तो तृतीया का एक वचन का रूप है नींद से अथवा अज्ञान से। निमीलतात, एक निमीलन का मतलब होता है बंद करना और दूसरे निमीलन का अर्थ होता है आच्छादित। तो बंद और या पक्षांतर में आच्छादित, ये दो अर्थ होते हैं। अक्षयुगात दोनों नेत्रों से और पक्षांतर में कलयुग से। अक्ष निवास अस्ति अस्य इति अक्षी, अक्ष से इन्हीं प्रत्यय करने पर अक्षी शब्द बनता है, जिसका अर्थ होता है कली, यानी कलयुग।
बाह्येन्द्रिय मौन मुद्रितात, बाह्य इंद्रियों के विषय ग्रहण न करने के कारण शून्य और पक्षांतर में वाणी के प्रयोग में असमर्थ, इस प्रकार से दो प्रकार के अर्थ यहाँ प्राप्त होते हैं। हृदय यानी हृदय से और पक्षांतर में अज्ञानी, संगोप्य छिपाकर सम उपसर्ग पूर्वक गुप्त धातु जो कि निजंत है, उसे ल्यप प्रत्यय की प्राप्ति होकर के यह शब्द बनता है। आदर्श यानी दिखा दिया, दृश्य धातु जो कि निजंत है, प्रेरणार्थक है, लुंग लकार में प्रथम पुरुष का एक वचन का यह रूप बनता है। जैसे कोई चेटी किसी नायक को छिपाकर किसी नायिका को दिखाती है, वैसे ही निद्रा ने नल को छिपाकर दमयंती को दिखाया, यह वस्तु ध्वनि है। पक्षांतर में श्लोक का उत्तरार्थ के दूसरे अन्वय के अनुसार अर्थ होता है। रहस्यम, हे गुप्त लक्ष्मी वाले, रहस्या मायस्य सह बहुव्रीहि समास है यहाँ पर। रहस्यमः और तत्संबोधने हे रहस्यम हे रहस्यम, यह अर्थ निकलता है। महन, हे महान, संबोधन का एक वचन का रूप है। मही उत्सव वाले, मह अस्ति अस्य इति मही, मह से यहाँ पर इन्हीं प्रत्यय होकर यह शब्द बनता है। आदर्श संग हम द्रष्टुम शीलम ये शाम ते आदर्शिनः, बहुव्रीहि समास है यहाँ पर। आदर्श भी संगो यस्य स आदर्श संग, बहुव्रीहि समास यहाँ पर। है कदाप्य वीक्षितः, दुख देने वालों यानी दुष्टों से न देखे गए। कम अकम न तत्पुरुष, अकम दापयन्ति दाप अकयन अकम दापयन्तीत्येव वंशीला कदापि न दुष्टः तही अवीक्षितः, तृतीया तत्पुरुष समास है यहाँ पर। अक उपपद पूर्वक दा धातु से जो कि निजंत है, पुक का आगम होकर और णिनी प्रत्यय प्राप्त होने पर यह शब्द बनता है। पतिस्याह पति होवे, या प्रार्थना में लिंग लकार का प्रयोग हुआ है। मध्यम पुरुष एक वचन का यह रूप है और यहाँ पर रूपक अलंकार है। तद्रूपक मभेदो यह उपमानोपमेयो, यह रूपक का लक्षण है। इस प्रकार से प्रिय बच्चों, आज हम आप, आपको हमने चालीसवें श्लोक तक नैषधीय चरितम के प्रथम सर्ग से जो श्लोक हैं उनका अर्थ करके उनको समझाया है। आशा है आप इन्हें बार बार सुन करके और इसकी जो लिखित सामग्री है वह हमने आपके ग्रुप में डाल दी है, उसको देख करके और समझ करके लाभ उठाएंगे। इस आशा के साथ में आप सबका हृदय से आभार प्रकट करता हूं कि आपने ये सुना। धन्यवाद। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।